हेलो, नमस्कार, अभिनंदन, आभार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel आवाज India पर। और आज हम आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से किसान कर्ज माफी के इंतजार में डिफॉल्टर हो गए हैं अन्नदाता, और अब सरकार क्या कदम उठा रही है इन अन्नदाताओं को इस आ, मुश्किल के पलों से निकालने के लिए। जी हाँ, क्या है आ, कर्ज माफी योजना की अगली स्ट्रैटेजी और किस प्रकार से ये किसान इतने परेशान हैं और डिफॉल्टर किसानों को अब राहत देने के लिए सरकार क्या करने वाली है। जी हाँ, पूरी की पूरी खबर क्या है जानने के लिए अंत तक बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में और कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ताकि ऐसी ही विभिन्न खबरों के बारे में जानकारी हम आपके लिए लेकर आ सकें। हैं आपको बता दें कि जिले में कांग्रेस सरकार ने आ, किसान कर्ज माफी की योजना की शुरुआत की, जो कि बाद में परेशानी का सबब बन गई। जी हां, कर्ज माफी के इंतजार में लगभग दो लाख से अधिक किसान डिफॉल्टर हो गए तथा रबी सीजन में सहकारी समितियों से उधारी में खाद तथा बीज उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं। और यही कारण है कि दो साल पहले विधानसभा चुनाव के दौरान दो लाख रुपए कर्ज माफ करने की बात की गई थी, लेकिन सरकार बनने के बाद भी कर्ज माफी की प्रक्रिया लेट शुरू हुई। पहला चरण ही केवल पूरा हो सका, लेकिन उसके बाद से अब तक किसान कर्ज माफी की इंतजार कर रहे हैं और बहुत से ऐसे किसान हैं जिन्हें सरकार के द्वारा डिफॉल्टर घोषित कर दिया है। अब वे किसान ना तो नया न कर्ज ले सक रहे हैं और ना ही वो अपना पुराना कर्ज जो है वो चुका पा रहे हैं, क्योंकि वो कर्ज माफी के इंतजार में इतना अधिक ब्याज जो है वो उन पर आ, आ चुका है कि वो लगभग राशि दोगुनी हो चुकी है। यही कारण है कि अब ऋण समाधान योजना के तहत सरकार की ओर से एक नया कदम उठाया जा रहा है, जहां पर डिफॉल्टर किसानों का लगभग 90 प्रतिशत तक का ब्याज माफ किया जा रहा है। यहां आपको बता दें कि इस योजना को फरवरी महीने में भी लागू किया है। जी हां, जो किसान फरवरी में इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए ये अस्सी प्रतिशत है। जी हाँ, फरवरी और इसके पश्चात उम्मीद ये लगाई जा रही है कि मार्च, जी हाँ, इस आ, बार के बजट मार्च तक जो है आ, ये शुरुआत की जाएगी कि मार्च तक आप इस योजना के तहत अपना आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ, यहाँ आपको बता दें कि कर्ज माफी योजना के तहत लगभग दो लाख पैंतीस हजार किसान ऐसे थे जिन्होंने फॉर्म जमा करवाए और केवल नब्बे हजार किसानों के ही यहाँ पर जो है वो कर्ज माफ किए गए, लेकिन बाकी के किसान ऐसे हैं जो अभी ऋण माफी के दायरे में आने के बावजूद भी उनका ऋण माफ नहीं हुआ है और ऐसे ही किसान हैं जो पहले ही अपना ऋण नहीं चुका पा रहे थे और आज डिफॉल्टर बन चुके हैं। और ऐसे ही किसानों को सहायता प्रदान करने के लिए सरकार की ओर से ऋण समाधान योजना की शुरुआत की गई है। तो कृपया आप भी जल्द से जल्द ऋण समाधान योजना के तहत अपना नाम आवेदित कीजिए, क्योंकि फरवरी और मार्च के महीने में यदि आप अपना नाम आवेदित करते हैं तो आपको लगभग अस्सी प्रतिशत तक छूट दी जाएगी। जी हाँ, डिफॉल्टर किसानों के लिए एक राहत भरी खबर है ये सरकार की ओर से। तो जल्द से जल्द इसे इसका लाभ उठाने का की तैयारी कीजिए, क्योंकि सहकारी तथा केंद्रीय बैंकों से ही आप इसका फायदा ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जल्द से जल्द ऐसी ही किसी खबर को लेकर हम आपके लिए फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।